हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास एट का मैथ्स का चैप्टर नंबर थ्री, उसकी एक्सरसाइज 3.3 करेंगे, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है given a parallelogram ABCD. यहाँ पे हमें एक पैरेललोग्राम एबीसीडी दे रखा है। Complete each statement along with the definition और प्रॉपर्टी यूज यूज्ड। अब यहाँ पर इन्होंने हमें जो भी दे रखे हैं तो हमें इसकी प्रॉपर्टी और जो इसकी डेफिनेशन बनती है उसके अकॉर्डिंग हमें साथ में वो बतानी भी है और इसको हमने साथ में बताना है कि जो एडी है वो किसके इक्वल है और क्या रीजन है उसके इक्वल होने का, वो भी हमें साथ में इस पे लिखना है। तो इसकी प्रॉपर्टी का यूज करते हुए हम लिखेंगे, फर्स्ट है एडी, एडी इक्वल, देखो ये हमारा ए और डी, एडी इक्वल हमें इन्होंने बता दी ये पैरेललोग्राम है, एडी इक्वल है बीसी के, क्योंकि opposite sides of parallelogram are equal, क्योंकि जो पैरेललोग्राम की ऑपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती है, इसलिए एडी जो है वो बीसी के इक्वल है। ठीक है, अब जो एंगल हमें दे रखा है डीसीबी, यानी कि एंगल सी की बात हो रही है, जो एंगल बीच में लिखा होता है उसी की बात होती है। एंगल डीसीबी इक्वल किसकी होगा, एंगल डीएबी के। क्यों इक्वल होगा, क्योंकि जो ऑपोजिट एंगल्स होते हैं पैरेललोग्राम के वो भी इक्वल होते हैं, सी इक्वल होगा ए के। ठीक है, अब जो ओसी है वो इक्वल है ओ ए के। <clears throat> क्यों, क्योंकि जो डायगोनल है हमारे पैरेललोग्राम का, ये क्या करता है, बाइसेक्ट करता है एक दूसरे को। ठीक है, तो ओसी जो है, अब देखो ये जो हमारा पूरा एसी है, एसी के ऊपर ये हमारा डीबी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है, तो ये आधा आधा हो गया। तो जितना हमारा एओ है उतना ही हमारा ओसी है, इसलिए ओसी इक्वल हो जाएगा ओ ए के। और हम लिखेंगे diagonals of parallelogram bisect each other. ठीक, लास्ट वाला देखो कि angle DAB plus angle CDA किसके इक्वल है, यानी कि एंगल डीएबी में हम एंगल ए देखेंगे और एंगल सीडीए में हम डी देखेंगे, यानी कि जो एंगल ए और जो सी है वो किसके इक्वल है, 180 डिग्री के इक्वल है। क्यों, क्योंकि जो हमारे पैरेललोग्राम के अंदर एडजेसेंट एंगल्स होते हैं, एडजेसेंट एंगल कौन से होते हैं, जो एक ही लाइन पे बने होते हैं। ये हमारा एक ही लाइन पे बना हुआ है ना, इस लाइन पे ए भी बना हुआ है, डी भी बना हुआ, तो ये इसका एडजेसेंट एंगल है। तो जो एडजेसेंट एंगल्स होते हैं वो 180 डिग्री के इक्वल होते हैं, इसलिए जो एंगल डीएबी है वो एंगल सीडीए इक्वल होगा 180 डिग्री। ठीक है, अब सेकंड देखो, इसका फर्स्ट देखते हैं। सेकंड में हमें बोला गया है consider the following parallelogram, find the value of unknown X Y Z. हमें एक्स वाई जेड तीनों की जो है इसमें वैल्यू फाइंड करनी है इस पैरेललोग्राम में। तो सबसे पहले आप देखो जो हमारा वाई है वो हमारा इक्वल होगा हंड्रेड, जो वाई है वो हमारा हंड्रेड होगा। क्यों हंड्रेड होगा, इसके अंदर क्या है, हमारा जो बी है वो हमें क्या दे रखा है, हंड्रेड डिग्री दे रखा है, इसलिए वाई भी हमारा जो है वो हंड्रेड डिग्री होगा, क्योंकि जो opposite angle of a parallelogram are equal, क्योंकि जो पैरेललोग्राम के ऑपोजिट एंगल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। अगर ये हंड्रेड है तो ये भी हंड्रेड है, तो वाई हो गया हमारा हंड्रेड डिग्री। अब हमारा वाई निकल आया, तो ये हमारा जब हंड्रेड डिग्री हो गया, अब आप देखो अब इस लाइन के ऊपर जो y और x है वो एडजेसेंट एंगल्स हैं, ठीक है। एक लाइन पे जो दो एंगल्स बने होते हैं एडजेसेंट एंगल्स होते हैं। तो जो हमारा x प्लस हंड्रेड, हमारा एडजेसेंट एंगल कितने डिग्री के होते हैं, 180 डिग्री का भी हमने पीछे देखा था ना, तो ये दोनों एंगल मिला के 180 डिग्री के हैं। इसमें से 100 माइनस कर दोगे तो x निकल आएगा। x plus hundred equal 180 degree. x इधर करेंगे, 180 में से 100 माइनस करेंगे तो x आ जाएगा हमारा 80 degree. Adjacent angle in the parallelogram are supplementary, supplementary होते हैं एडजेसेंट एंगल्स जो होते हैं 180 डिग्री। अब हमारा देखो ये कितना आ गया, 80 डिग्री आ गया, ये 100, ये 80, ये 100, ठीक है। अब जब C हमारा 80 डिग्री आ गया तो इसका ऑपोजिट क्या है, Z है, तो वो भी हमारा 80 डिग्री होगा। तो Z इक्वल हो गया हमारे X के, यानी कि Z इक्वल हो गया 80 डिग्री के। Opposite angles of a parallelogram are equal, X 80, Y 100, Z 80 degree आ गया, ठीक है। तो हो गया हमारा क्वेश्चन सेकंड का फर्स्ट पार्ट। अब इसके अंदर भी हमें जो है X, Y और Z जो है वो फाइंड करना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं, इसमें हमें एक एंगल यहाँ पे दे रखा है और हमें नहीं दे रखा, ठीक है। तो x हमारा कितना होगा, अब इस लाइन के ऊपर हमारा ये जो 50 और x है ये दोनों एडजेसेंट एंगल हैं, ठीक है। एडजेसेंट एंगल 180 डिग्री के होते हैं, तो 180 में से 50 को माइनस करेंगे तो x आ जाएगा। तो यही हमने किया, x plus fifty equal 180, adjacent angle is a parallelogram supplementary, 180 में से 50 को माइनस किया तो 130, तो x हमारा आ गया 130 डिग्री। अब हमारा x आ गया, तो अब इसका ऑपोजिट एंगल क्या है, y है, तो y भी क्या हो गया 130 डिग्री, 130 डिग्री आ गया। अब आप इसको देखो, एंगल 1, अगर हमारा ये x हमें यहाँ पे दिख रहा है कि ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का, तो x और ये 30 और y, यहाँ पे हमारा क्या बन जाता है, एक ट्रायंगल बन जाता है, ठीक है। तो ये हमारा जो है ट्रायंगल बन गया, और ट्रायंगल कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का होता है। तो angle sum property of triangle 180 degree हो गया। यहाँ पे जो हमारा x की, x क्या था हमारा 30 था, आ, तो यहाँ पे x की जगह नाइन, x हमारा क्या था 90 था, तो x की जगह 90, 30, y, 90 30 को प्लस किया, 180 में से माइनस किया तो y हमारा कितना आ गया 60 डिग्री आ गया, y आ गया हमारा यहाँ पे 60 डिग्री। अब हम यहाँ पे देखो ये भी देख सकते हैं कि ये हमारा जो है 90 डिग्री का है, तो इसका जो ऑपोजिट है वो भी 90 डिग्री का हो, क्योंकि हमने यहाँ पे एक लाइन लिखी है कि vertically opposite angle are equal, तो ये जो है इसके ऑपोजिट है, इसलिए ये 90 डिग्री है, ठीक है। जब हमारे पास 30 और 90 आ गए, दोनों को प्लस करके हमने 180 में से माइनस किया तो हमारा y आ गया 60 डिग्री। अब हमारे पास x और y दोनों आ चुके हैं। अब हमें यहाँ पे क्या निकालना है, z फाइंड करना है। तो हमारा y 60 डिग्री आ गया। अब जो y है वो इक्वल होगा, जो z है और जो y है वो इक्वल है। क्यों इक्वल है, क्योंकि वो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। देखो यहाँ पे ये y है और ये z है। जब एक लाइन के ऊपर एक हमारा जो एंगल है वो हमारा एक इस साइड यानी कि लाइन के एक इस तरफ बना हुआ है और एक लाइन के हमारा इस तरफ बना है, यानी कि एक एक्सटीरियर आप काउंट कर लो लाइन के उस तरफ, एक आप इस तरफ इंटीरियर काउंट कर लो। तो यानी कि जब एक लाइन पे दो अलग अलग एंगल्स बने होते हैं तो वो अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल हो जाते हैं, दोनों अंदर की साइड ही, ठीक है, ये भी अंदर की साइड है, ये भी, लेकिन अल्टरनेट यानी कि एक इस तरफ एक उस तरफ बने, दोनों अंदर हुए हैं, लेकिन एक लाइन के इस तरफ है, एक लेफ्ट हैंड साइड एक राइट हैंड साइड है। इसलिए जो अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल होते हैं वो दोनों इक्वल होते हैं। जब y 60 डिग्री है तो z भी फिर हमारा 60 डिग्री होगा, क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, ठीक है। तो x आ गया 90, y आ गया 60 और z आ गया हमारा 60। फोर्थ देखते हैं, फोर्थ में भी हमें x y z जो है फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे 80 डिग्री दे रखा है, 80 के ऑपोजिट क्या है y, तो y भी 80 डिग्री होगा, y इक्वल होगा 80 degree, opposite angle of a parallelogram are equal, y हमारा 80 डिग्री आ चुका है। अब यहाँ पे देखो z भी जो है वो इक्वल है 80 डिग्री के। क्यों इक्वल है? क्योंकि देखो ये हमारा जो है ना, जब हमारा ये 80 डिग्री आया y हमारा, क्योंकि ये इसका ऑपोजिट है। अब ये जो एंगल है ना, एक हमारा, ये हमारा जो एंगल बन रहा है एक लाइन के ऊपर, एक इंटीरियर है एक एक्सटीरियर है, तो इसको बोलते हैं हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। जब एक लाइन पे एक इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल बना होता है तो वो दोनों बराबर होते हैं। ये एंगल z के इक्वल हो गया क्योंकि एक लाइन पे दो एंगल्स हैं और एक अंदर की तरफ एक बाहर की तरफ, ये एंगल हमारा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है इसलिए ये इसके इक्वल है, ठीक है। उसके बाद हमारा z भी निकला है। अब रहता है हमारा x। X फाइंड करने के लिए हमारा जो एक लाइन पे ये दो एंगल्स बने हुए हैं जो कि हमारे एडजेसेंट एंगल्स हैं, जिनका जो, जो, जो कि क्या होते हैं सप्लीमेंट्री होते हैं 180 डिग्री। तो हम क्या करेंगे, 180 में से 80 को माइनस करेंगे तो हमारा x भी आ जाएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे किया x plus eighty equal one eighty, x अब 180 में से 80 को माइनस किया 100, तो x की वैल्यू क्या आ गई 100 आ गई। तो x आ गया हमारा 100, y 80, z 80, ठीक है। तो ये जो बीच बीच में आपके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल आ रहे हैं, एडजेसेंट एंगल्स आ रहे हैं, इंटीरियर एंगल्स आ रहे हैं, सब आपको जो है ना अच्छे से आना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए। आपने सेवन्थ क्लास में भी किया था। लाइन एंड एंगल्स वाला जो चैप्टर है ना, इसमें है, और आपने अगर सेवन्थ में भी किया होगा तो लाइन एंड एंगल्स वाले जो चैप्टर होता है उसमें सब कुछ ये सिखाया जाता है, ठीक है। तो उसी को इन्होंने आगे बढ़ाकर ये सभी क्वेश्चंस जो है इन्होंने हमें दिए हैं, ठीक है। अब इसका फिफ्थ देखो, यहाँ पे हमें एक एंगल दे रखा है 112 डिग्री और यहाँ पे हमें 40 डिग्री दे रखा है। तो अगर हमारा ये 112 है तो इसका ऑपोजिट एंगल भी क्या होगा, 112 होगा। Opposite angle of a parallelogram are equal. अब ये हमारा 112 आ गया। अब ये हमारा एक क्या बन गया यहाँ पे, ट्रायंगल। ट्रायंगल में दो साइड से देखिए, तीसरी फाइंड करनी है, तो इन दोनों को प्लस करके 180 में से माइनस कर देंगे तो एक्स आ जाएगा। जैसे कि हमने किया angle sum property of triangle, x plus y plus forty equal x हमें फाइंड करना है, वाई 112 है, 40 दोनों को प्लस किया, 180 में से माइनस किया, 28 डिग्री जो हमारा एक्स आ गया, ठीक है, ये हमारा 28 आ गया। अब देखो ये हमारा एक्स और जेड दोनों इक्वल होंगे, क्यों होंगे अभी मैंने आपको बताया था। क्या है ये हमारे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हैं, एक ही लाइन पे बने हुए हैं, लेकिन एक इस साइड है और एक इस साइड, लेकिन दोनों इंटीरियर हैं, ठीक है। एक हमने जो भी पीछे किया था, क्या किया था, वो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल किया था, वो उसमें क्या था कि एक ही लाइन पे दो एंगल्स बने हुए हैं, एक इंटीरियर है एक एक्सटीरियर है, तो वो हमारा कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा। वो एक इस साइड इंटीरियर की तरफ बना होता है, एक एक्सटीरियर। लेकिन जो अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल होते हैं वो दोनों ही अंदर की तरफ होते हैं, लेकिन एक इस साइड बना होगा और एक लाइन की दूसरी तरफ, इसलिए वो एंगल्स भी इक्वल होते हैं। तो x अगर हमारा 28 है तो z भी हमारा 28 डिग्री है। X 28, y 112 और z 28 डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इसका fifth. Question number 3, can a quadrilateral A B C D be a parallelogram. अब हमें बताना है कि जो, अ, Quadrilateral A B C D है, क्या ये पैरेललोग्राम है? तो देखो इसमें जो एंगल डी है वो और जो एंगल बी है, अगर हम उन दोनों को प्लस करते हैं तो वो हमारा क्या आता है, 180 डिग्री, ठीक है। एंगल डी प्लस, अ, इक्वल, ये हमसे यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन पूछा है, क्या एंगल जो हम डी और बी को प्लस कर रहे हैं वो इक्वल है 180 डिग्री के? तो A B C D will be a parallelogram only if A B C D एक पैरेललोग्राम है, कब है? अगर एंगल बी और डी 90 डिग्री है तो ये एक हमारा पैरेललोग्राम है, ठीक है। क्योंकि पैरेललोग्राम में क्या होता है कि जो हमारी ऑपोजिट, जो हमारी जो इस एंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो इक्वल होते हैं। अगर बी और डी दोनों इक्वल है, 90 डिग्री है, तो ये हमारा पैरेललोग्राम है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ए बी उन्होंने बोला है जो ए बी है वो इक्वल है डी सी के, दोनों 8 सेंटीमीटर है। ए डी जो है 4 सेंटीमीटर, बी सी 4.4 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे कहना quadrilateral A B C D be a parallelogram, तो ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है अगर ये साइड्स नीचे दे रखी हैं, तो यहाँ हम लिखेंगे नो। क्यों नो? क्योंकि जो ए डी है वो बी सी के इक्वल नहीं है, ये 4 है, ये 4.4 है। पैरेललोग्राम में क्या होता है, ऑपोजिट साइड्स जो होती हैं वो इक्वल्स होती हैं। थर्ड देखो, इसमें बोला गया है क्या इसमें Quadrilateral ABCD एक पैरेललोग्राम है अगर एंगल ए 70 है और सी 65 है, तो क्या ये है पैरेललोग्राम? तो नहीं है, क्योंकि जो 70 और जो, अ, ए और सी जो है वो दोनों इक्वल नहीं है, इसलिए ये पैरेललोग्राम नहीं है, ठीक है। मैंने आपको बताया था ना ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 4 देखो, draw rough figure of a quadrilateral that is not a parallelogram but has exactly two opposite angles of equal measure. अब हमें यहाँ पे <clears throat> एक रफ फिगर ड्रॉ करना है क्वाड्रिलेटर का, जो कि पैरेललोग्राम नहीं है, that is not a parallelogram but लेकिन has a exactly two opposite side, लेकिन उसकी दो ऑपोजिट साइड्स हैं एंड but has exactly two opposite angles, sorry two opposite इसके एंगल्स हैं अगर उसको हम मेजर करते हैं तो, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर हम जो काइट है ना, काइट बनाएँगे रफ फिगर में। उन्होंने हमें क्या बोला कि एक क्वाड्रिलेटर है लेकिन वो पैरेललोग्राम नहीं है। तो काइट हमारा क्या है, एक क्वाड्रिलेटर है। In a kite two angles are equal where the unequal side meets. अब इसमें चाहे ये साइड इसके इक्वल नहीं है लेकिन ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, लेकिन ये इसके इक्वल नहीं है, लेकिन जो इसके ऑपोजिट एंगल होते हैं ना काइट के, वो इक्वल होते हैं। तो जब हमें ऐसा क्वेश्चन दिया जाए जिसके हमें अंदर क्वाड्रिलेटर बनाने के लिए बोला गया है, वो पैरेललोग्राम नहीं होना चाहिए, लेकिन उसकी जो ऑपोजिट साइड्स हैं अगर उसको मेजर करें तो इक्वल आए, तो वो हमारी सिर्फ एक काइट ही हो सकती है, ठीक है। इसमें हमारे ऑपोजिट साइड जो है वो इक्वल आएँगे, ये क्वाड्रिलेटर भी है और पैरेललोग्राम नहीं है। तो एंगल बी इक्वल है एंगल डी के, और साथ में हमें इसके ये भी लिखना है, ठीक है। Question number five, the measure of two adjacent angles of a parallelogram in the ratio three ratio two, find the measure of each of the angle of the parallelogram. क्या बोला गया है, the measure of two adjacent angle. Adjacent angle है हमारे किस रेशियो में दे रखे हैं, थ्री रेशियो टू में दे रखे हैं यहाँ पे हमें, ठीक है। The measure of two adjacent angle of parallelogram are ratio three ratio two, find the measure of the each of the angle of parallelogram. अब हमें, हमें each of the angle of parallelogram जो हमें इसका निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको नाम दे दिया ए बी सी डी दे दिया। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं in parallelogram A B C D. Let मान लेते हैं कि एंगल ए है थ्री एक्स, क्योंकि यहाँ पे रेशियो में दे रखा ना, तो हम इसको मानते हैं थ्री एक्स और बी को मानते हैं टू एक्स, ठीक है। अब एंगल बी और ए और बी क्या है, एडजेसेंट एंगल है, सप्लीमेंट्री है, तो वन एटी डिग्री हो गया, ठीक है। दोनों को प्लस कर दिया, फाइव आ गया, डिवाइड कर दिया, थर्टी सिक्स डिग्री आ गया। एक्स हमारा थर्टी सिक्स आ गया। अब जब एक्स थर्टी सिक्स आ गया तो हमें पता चल जाएगा पहला हमारा क्या था, थ्री एक्स टू एक्स। अब एक्स की जगह पे हम थर्टी सिक्स रखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे। ए हमारा three x, three into thirty six one hundred eight, B है two x, two into thirty six equal seventy two degree, यानी कि एंगल ए वन हंड्रेड एट हो गया, एंगल बी सेवेंटी टू डिग्री हो गया। अब एंगल सी जो है, देखो हमारे जब ये निकल आएँगे तो ये इसके ऑपोजिट है, ये इसके ऑपोजिट है, और ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं ना पैरेललोग्राम में, तो बस यही लिख देंगे angle C equal angle A, opposite angle है पैरेललोग्राम इक्वल, तो हमारा सी हो जाएगा वन हंड्रेड एट, डी इक्वल है बी के, तो डी हमारा सेवेंटी टू हो जाएगा, और हम लिख देंगे A one hundred eight, B seventy two, C one hundred eight, D seventy two. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन फाइव। क्वेश्चन सिक्स देखो, two adjacent angles of a parallelogram have equal measure. दो एडजेसेंट एंगल हैं, दोनों इक्वल हैं, उनका मेजर दोनों का इक्वल है। फाइंड द मेजर, मेजर बस इन दोनों का मेजर निकालना है। ए को एक्स मान लो, बी को भी एक्स मान लो, दोनों वन एटी डिग्री एडजेसेंट है, पैरेललोग्राम सप्लीमेंट्री।
X plus x two x one eighty से डिवाइड कर दो नाइनटी, एक्स आ गया नाइनटी, ठीक है। अब ए भी नाइनटी है, बी भी नाइनटी, क्योंकि हमें क्वेश्चन में बोला कि दोनों ही इक्वल हैं, तो दोनों इक्वल हो गए ना, ए नाइनटी बी भी नाइनटी हो गया। अब इसके ऑपोजिट देख लो, जब ए नाइनटी है तो सी भी नाइनटी, बी नाइनटी तो डी भी नाइनटी, क्योंकि ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं। तो सी और ए इक्वल हैं, opposite angle of parallelogram equal, ऐसे डी और बी भी इक्वल हैं, ये भी इक्वल, और सब हमारे क्या आ गए, नाइनटी डिग्री आ गए, ठीक है। Question number seven, the adjacent figure H O P E is a parallelogram. Find the angle measure X Y Z. X Y Z find करनी है। State the property you use to find them. Property जो है इसमें यूज होगी वो भी हमें बतानी है। देखो अब एंगल वन देख लो पहले यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि हम इसको ना ट्राइंगल से भी इसको फाइंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास यहाँ पे एक एंगल होगा तो फिर हम इसके जो है बाकी के दो एंगल्स भी निकाल सकते हैं। तो पहले एंगल वन देख लो, यहाँ पे एक लीनियर पेयर बन रहा है सेवेंटी, और यहाँ पे टोटल कितना लीनियर पेयर होता है वन एटी, वन एटी में सेवेंटी को माइनस करेंगे एंगल वन आ जाएगा। वही यहाँ पे किया angle plus one plus seventy one eighty linear pair, one eighty में सेवेंटी को माइनस किया वन हंड्रेड टेन, कि एंगल वन हमारा आ गया वन हंड्रेड टेन। अब जब हमारा एंगल वन हंड्रेड टेन यहाँ पर आ गया, अब देखो एक्स जो है वो इक्वल है वन के, क्यों? क्योंकि ये इसके ऑपोजिट एंगल है, ठीक है। एल जो है वो इसके ऑपोजिट है, अगर ये वन हंड्रेड टेन है तो फिर ये भी वन हंड्रेड टेन है, तो यहाँ पे हम इसके लिख देंगे ऑपोजिट एंगल है पैरेललोग्राम इक्वल। अब जब ये हमारा वन हंड्रेड टेन आ गया, अब देखो यहाँ पर हमें जो ये फोर्टी डिग्री दे रखा है ना, तो y भी हमारा फोर्टी डिग्री होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल है। अभी आपको मैं बता रही हूँ सभी क्वेश्चन में ना कि एक लाइन पे दोनों एंगल इंटीरियर, लेकिन एक इस साइड पे बना हुआ और एक साइड पे बना हुआ, तो ये अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल भी इक्वल होता है। अगर ये फोर्टी है तो ये भी y भी हमारा फोर्टी है, y equal forty alternative interior angle. अब देखो यहाँ पर जो है हमारा जो है क्या आ जाता है, एक्स जो है, एक्स जो है एक्स फोर्टी और साथ में हमारा जो है वो z, ये हम लेंगे वन एटी डिग्री, क्योंकि ये एक ही लाइन के ऊपर जो बने हुए एक क्या है एडजेसेंट एंगल है। तो एडजेसेंट एंगल क्या होते हैं वन एटी डिग्री। ये जो पूरा का पूरा अगर हम देखें एच, तो पूरा का पूरा क्या होगा हमारा वन एटी डिग्री का होगा ना। तो ये एक लाइन पे अगर हम ये पूरा का पूरा देखें एक्स और ये जो हमारा है, तो ये दोनों मिला के हमारा वन एटी डिग्री बनता है। जैसे कि अभी तक मैं आपको बता रही हूँ कि जो एडजेसेंट एंगल्स होते हैं एक लाइन पे वो वन एटी डिग्री होते हैं। तो हम अब लिखेंगे एक्स फोर्टी और जेड, ठीक है, एडजेसेंट एंगल लिखेंगे क्योंकि ये दोनों एंगल वन एटी डिग्री है। तो यहाँ लिख दिया x one hundred ten forty z equal one eighty degree. तो ये दोनों को प्लस किया वन फिफ्टी, वन एटी में से माइनस किया थर्टी, तो जेड आ गया हमारा थर्टी डिग्री, ठीक है। तो हमारे सारे निकल आए। हमारा एंगल वन निकला था जिससे हमने इसका ऑपोजिट एक्स वन हंड्रेड टेन हो गया था, ये फोर्टी था तो ये भी फोर्टी हो गया था। और ये वाला हमने कैसे फाइंड किया, एडजेसेंट एंगल से एक लाइन पे दो एंगल्स बने हुए हैं ये, तो हमने क्या करा, हमारे पास ये था और फोर्टी था, दोनों को मिला के वन एटी से माइनस किया तो हमारा ये आ गया, क्योंकि एडजेसेंट एंगल्स का जो एडजेसेंट एंगल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, 180 डिग्री के होते हैं क्योंकि वो सप्लीमेंट्री है। ठीक है, इस तरीके से हमारा एक्स, वाई और जेड आ गया। Question number 8, the following figure G U N S, ये वाली पहले हम देखते हैं, एक फिगर और दे रखी है are you N S, parallelogram है, एक्स और वाई फाइंड करना है, लेंथ आर इन सेंटीमीटर। ठीक है, हमें देखो ये एक्स है और ये वाई है, ये दोनों फाइंड करने हैं। तो पहले हम थ्री एक्स, हमारा पैरेललोग्राम है तो ऑपोजिट साइड्स इक्वल होंगी ना इसमें, तो थ्री एक्स इक्वल है एटीन के, एक्स फाइंड करना है, मल्टीप्लाई और इधर के डिवाइड हो गया, एक्स आ गया सिक्स। अगर मैं अब एक्स की जगह पे सिक्स रखती हूँ तो थ्री इंटू एक्स की जगह पे अगर सिक्स रखती हूँ, सिक्स थ्री एटीन, यानी कि ये भी एटीन हो गया, ये भी एटीन इक्वल हो गया ना। अब देखो थ्री वाई माइनस वन, ये three y minus one equal है ट्वेंटी सिक्स के, ऑपोजिट साइड इक्वल होती है। थ्री वाई माइनस वन इधर आके प्लस हो गया, ट्वेंटी सेवन हो गया। ठीक है, अब इसमें ये मल्टीप्लाई और इधर आके डिवाइड हो गया, ट्वेंटी सेवन अपॉन में थ्री नाइन हो गया, तो नाइन क्या आ गया, वाई क्या आ गया हमारा, नाइन आ गया। अगर मैं इसकी जगह पे अब नाइन रखूं तो नाइन थ्री जा कितना होगा, ट्वेंटी सेवन माइनस वन को ट्वेंटी सिक्स ही आ जाएगा मेरा, तो दोनों साइड इसको इक्वल हो जाएंगी। वैसे हमें सिर्फ एक्स और वाई फाइंड करने के लिए बोला गया है, तो एक्स ऐसे फाइंड करो, वाई को ऐसे। ठीक है, बहुत सिंपल है, आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे आपको इजीली जो है ये होता जाएगा, लेकिन इस एक्सरसाइज की आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे दूसरी फिगर है आर यू एन एस। अब इसमें देखो, इसमें भी हमें एक्स और वाई जो है वो फाइंड करने हैं। अब इसमें डायगोनल्स में दे रखे हैं, पहला हमें दे रखा वाई प्लस सेवन। देखो ये जो पूरा डायगोनल होता है ना, जो ये बाइसेक्ट करते हैं, तो ये पूरा का पूरा जितना ये यहाँ से यहाँ तक होता है ना, उतना ही यहाँ से यहाँ तक भी होता है। ठीक है, अब ये जो है वो इसके इक्वल है, इसलिए y plus seven equal twenty. Diagonals of parallelogram bisect each other. Y निकाल दिया, सेवन ट्वेंटी में सेवन माइनस के थर्टीन आ गया, यानी कि वाई हमारा आ गया थर्टीन। थर्टीन प्लस सेवन करेंगे ट्वेंटी आएगा ना, दोनों दोनों ट्वेंटी हो गए। ऐसे ही एक्स फाइंड कर लेंगे, x plus y equal sixteen, जितना हमारा ये है यहां से लेके यहां तक उतना ही ये यहां तक है, इसलिए x y plus y equal sixteen. यहाँ पे जो है एक्स आ गया और यहाँ पे सिक्सटीन में से थर्टीन को माइनस कर दिया, थ्री आ गया, एक्स हमारा थ्री आ गया। अब हम यहाँ पे देखो एक्स हमारा थ्री आ गया, वाई हमारा क्या आया था, थर्टीन आया था, तो थर्टीन प्लस थ्री सिक्सटीन हो जाएगा ना, दोनों इक्वल हो गए। ठीक है, तो ये एट का हो गया हमारा सेकेंड। अब हम देखते हैं नाइन्थ। नाइन्थ में बोला गया है इन द अबव फिगर, ये जो हमें अबव फिगर दे रखी है इसको जरा ध्यान से देखेंगे। In the above figure both R I S K, ये हमारा है आर आई एस के, ये वाला जो है, और दूसरा हमारा जो हमें दे रखा है पैरेललोग्राम सी एल यू, ये हमारा सी एल यू ई, ये हमारा दूसरा पैरेललोग्राम है। Find the value of x. अब इसके अंदर ये जो हमें एक्स दे रखा है ना, हमें इसकी वैल्यू जो है वो फाइंड करनी है। ठीक है, तो इसके लिए क्या है कि अगर हम पहले लेते हैं आर आई एस के, पहले हम ये लेते हैं parallelogram, in parallelogram R I S K जो के एंगल है वो इक्वल है एंगल टू, इसको हम मान लेंगे। देखो ये हमारा एक पैरेललोग्राम बना हुआ है, ये, ये ठीक है। तो ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, उसके साथ हमारा ये एंगल आ रहा है, जिसको हम एंगल टू का नाम दे दिया हमने। एक लाइन पे बने हुए दो एंगल है, एडजेसेंट एंगल, एडजेसेंट एंगल है, सप्लीमेंट्री है, इसलिए इन दोनों का क्या हमारा होगा 180 डिग्री। 180 में से 120 को माइनस करेंगे तो हमारा एंगल टू निकल आएगा, ठीक है। तो हमने 120 में से 180 में से 120 को माइनस करेंगे तो हमारा एंगल टू आ जाएगा। तो हमने अभी लिया आर आई एस के, ये वाला जो है पैरेललोग्राम लिया है। तो इसी तरीके से हमने यहाँ पे देखो किया है इसको, तो के प्लस टू वन एटी डिग्री हो गया, एडजेसेंट एंगल है, के हमारा 120 है, टू हमें निकालना है, 180 में से 120 माइनस किया, एंगल टू हमारा 60 डिग्री आ गया, एडजेसेंट एंगल है पैरेललोग्राम का सप्लीमेंट्री, तो ये टू एंगल जो है हमारा 60 डिग्री आ गया। अब हम दूसरा देखते हैं सी एल यू ई, अब इसके अंदर हम ई फाइंड करेंगे। तो इसके अंदर जो सी एल यू ई है वो हमारा जो है एंगल वन ले लेंगे, एंगल वन इक्वल होगा 70 के, क्योंकि ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो अगर ये 70 है तो ये भी 70 है। In angle, in a parallelogram C L U E opposite angle of parallelogram equal, angle one equal है एंगल एल के, यानी कि एंगल वन हो गया 70 डिग्री, ठीक है। अब देखो इसको, अब हमारे पास एंगल वन टू और एक्स, ये हमारा यहाँ पे एक ट्रायंगल बन रहा है। हमारे पास एंगल वन भी आ गया, एंगल टू भी आ गया, तो एक्स फाइंड कर सकते हो। एंगल वन सेवेंटी है, टू सिक्सटी है, एक्स फाइंड करना, दोनों को प्लस करके वन एट्टी में से माइनस कर दो तो एक्स आ जाएगा हमारा 50 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लगी है, angle, by angle sum property of a triangle की प्रॉपर्टी लगी है, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर टेन देखो, इसके अंदर बोला गया है explain how this figure is a trapezium which is the two sides are parallel. अब इस ट्रैपेजियम के अंदर हमें क्या एक्सप्लेन करना है, how this figure are trapezium, कि कैसे जो इस ट्रैपेजियम के अंदर ना which of its two sides are parallel, कौन सी दो साइड्स हैं जो पैरेलल हैं। तो angle L plus angle M और एल को अगर हम प्लस करते हैं तो हमारा आता है 180 डिग्री, ठीक है। दोनों को प्लस किया, हमें दे रखा है 180 degree. Since the sum of co interior angle, अब देखो को इंटीरियर एंगल बोलो या एडजेसेंट एंगल बोलो, एक ही बात है, दोनों चीज, ठीक है। तो यहाँ पे आप एडजेसेंट एंगल भी लिख सकते हो। Since the sum of co interior angle is 180 degree, इसलिए देखो को इंटीरियर एंगल जो है, जो एडजेसेंट एंगल है वो 180 डिग्री है, इसलिए जो हमारा एन एम है वो पैरेलल है के एल के, ठीक है। Hence K L M N is a trapezium, इसलिए ये एक ट्रैपेजियम है। अब क्वेश्चन इलेवन देखो, फाइंड द एम एल, जो एंगल सी है इस फिगर के अंदर, वो हमें जो है क्या करना है, फाइंड करना है अगर ए बी पैरेलल है डी सी के, ठीक है, तो ए बी पैरेलल है डी सी के और जो बी सी है, ये जो बी सी है ना वो एक ट्रांसवर्सल है। देखो ए बी अगर मैं यहाँ से बढ़ाऊं, ये डी सी बढ़ाऊं यहाँ से, तो बी सी इसके ऊपर एक ट्रांसवर्सल आ जाएगा। ए बी पैरेलल है डी सी के और बी सी एक ट्रांसवर्सल है। देयरफॉर इसलिए angle B plus angle C equal 180 degree, क्योंकि ये एडजेसेंट एंगल है, चाहे इसको कोइंटीरियर बोलो चाहे एडजेसेंट एंगल बोलो, क्योंकि ये हमारे एडजेसेंट एंगल है। एक ही लाइन पे मैंने दो एंगल है तो उनका क्या होता है 180 डिग्री। तो 180 में से 120 को माइनस कर देंगे तो सी आ जाएगा हमारा 60 डिग्री। सिंपल है ना। तो हमें, हमें क्या कर रहा है, हमने ये दोनों का मिला के 180 होता है, 180 में से 120 माइनस किया तो सी आ गया हमारा 60 डिग्री। ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 12 देखो, find the measure of P and S if the, अब इसके अंदर ना हमें एक तो पी फाइंड करना है ये, ठीक है, और एक हमें एस फाइंड करना है, दोनों का मेजर। अब ये भी बोला गया है अगर जो एस पी है वो पैरेलल है आर क्यू के, तो फाइंड करो पी और S. If you find the R is there more than one method to find P. अगर कोई और मेथड भी होता है ना पी को फाइंड करने का, तो वो भी हमें इसके अंदर बताना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं, हम लिख लेते हैं एसपी जो है वो पैरेलल है आर क्यू के, ठीक है। एसपी किसके पैरेलल है, जैसे कि हमें क्वेश्चन में बताया हुआ है कि आर क्यू के पैरेलल है and S R is a transversal. S R क्या है, ट्रांसवर्सल। अगर हम इसको बढ़ाते हैं यहाँ से तो एस आर एक हमारा ट्रांसवर्सल है, ठीक है। देयरफॉर इसलिए जो एंगल एस और आर जो है वो हमारे एडजेसेंट एंगल हैं, को इंटीरियर एंगल हैं, जिनका जो हमारे 180 डिग्री के होते हैं, और यहाँ पे आर जो है यहाँ पे हमें 90 डिग्री दे रखा है, तो 180 में से 90 को माइनस करेंगे तो हमारा एस भी 90 आ जाएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे किया है। उसके बाद देखो एस पी इक्वल है आर क्यू के and P Q is a transversal. अब हमने यहाँ पे एस तो फाइंड कर लिया, वहां पे हमारा एस आर ट्रांसवर्सल था, अब हमारा जो एस पी इक्वल है आर क्यू के और पी क्यू हमारा ट्रांसवर्सल है, क्योंकि हमें पी फाइंड करना है, तो यहाँ पे भी ये दोनों एडजेसेंट एंगल है, को इंटीरियर एंगल है, तो यहाँ पे भी हम 180 में से 130 माइनस करेंगे तो पी आ जाएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे ये किया है, ठीक है। अब ये तो हमने एस और पी फाइंड कर लिया, हमने बोला कोई और भी तरीका है फाइंड करने का, तो हम लिख सकते हैं yes we can find P by another method. एक और मेथड है P plus Q plus R, uh, plus S equal 360 degree by angle sum property of quadrilateral क्या है 360, इंटीरियर एंगल 360, 360 डिग्री के होते हैं ना क्वाड्रिलेटरल के। तो P हमें फाइंड करना है, Q 130 है, R 90 है, S भी 90 है, तीनों को प्लस करके 360 में से माइनस कर दो तो हमारा P आ जाएगा। ये एक और दूसरा मेथड है, ठीक है। तो P हम फाइंड करने के लिए एडजेसेंट एंगल से भी फाइंड कर सकते हैं P को, और जो हमारी जो angle sum property of quadrilateral है उससे भी फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर एक्सरसाइज 3.3 कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो please like share and subscribe करें। Thank you.